जय हिंद प्यारे बच्चों, आप सभी साथियों का स्वागत है हमारे चैनल STUDENT WAR में। तो डियर स्टूडेंट, आशा करता हूँ अभी तक आप लोगों को आपका जो ALLOTMENT LETTER है वो मिल गया होगा, या आप लोगों ने सर्च करके देख लिए होंगे कि आप लोगों को COLLEGE अवेलेबल हुआ या नहीं हुआ। इससे पहले आप सभी साथियों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि समय-समय पे इसी प्रकार के लेटेस्ट वीडियो और अपडेट मिलते रहे। और हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए STUDENT WAR सर्च कीजिएगा, आप लोगों को टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। ओके, क्योंकि वहाँ पे भी हम लोग बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें शेयर करते हैं और बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारियाँ शेयर करते हैं। चलिए अब बात करेंगे हम प्री नर्सिंग सिलेक्शन वाले टेस्ट वाले स्टूडेंट जिनका अभी हाल ही में ALLOTMENT LETTER आया है और काफ़ी सब सारे साथी हमारे साथ यहाँ पे कनेक्ट हुए, कॉल से कनेक्ट हुए और बहुत सारे कमेंट्स भी आई है, बहुत सारे अलग-अलग क्वेश्चंस हैं और जिनका जवाब देना मुझे उचित लगता है। तो हम वो सभी जवाब जानेंगे जो आप लोगों ने कमेंट्स में पूछा था हमसे। ओके, कि 30 नंबर वाले का सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ आपका, यानी 30 नंबर वालों का सिलेक्शन हो गया, आपका क्यों नहीं, सेकंड लिस्ट कब आएगी, और भी बहुत सारे क्वेश्चन है। ओके, आगे आप लोगों को क्या करना है, तो सबसे पहले बात बता दूं आप लोगों को, आप लोगों का जो ALLOTMENT LETTER आया या अलॉटमेंट लिस्ट आई है एक, ओके, उसमें कितने कैंडिडेट को यहाँ पे उन्होंने बुलाया, कितने नंबर वाले, वो सबसे पहले बात करेंगे हम। आप कितने नंबर से यहाँ पे सिलेक्शन से चूक गए, ये आप लोगों को यहाँ पे पता चलने वाला है। इससे पहले एक बात और नोट डाउन कर लीजिए आप लोग, जो आप लोग आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हो कि हमारा हो नहीं पाया, ओके, हमने इतनी यानी इतना यानी मेहनत किया, तो डियर स्टूडेंट सबसे पहले आप लोगों को ध्यान देना, जिन कैंडिडेट का यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है, अलॉटेड हुई है COLLEGE, उनके नंबर कितने थे और आपके नंबर कितने थे। उनने आपसे ज़्यादा मेहनत की थी इसलिए उनको यहाँ पे COLLEGE अलॉटेड हुआ है। ये सच है और सच सच ही रहेगा। आप लोगों को उनसे ज़्यादा मेहनत और करना था जब आप लोगों का सिलेक्शन हो पाता। देखिए, नर्वस होने की ज़रूरत नहीं है, आप लोगों के साथ STUDENT WAR यूट्यूब चैनल खड़ा है और नेक्स्ट टाइम जब भी प्रिपरेशन करोगे आप एक बेटर प्लानिंग के साथ करोगे, बेटर सिलेबस के साथ। देखिए, सबसे पहले ज़रूरी होता है कि किसी भी प्रकार की कोई एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो आप, तो उसका बेटर प्लानिंग आपके पास होना चाहिए। ये बेटर प्लानिंग हम नेक्स्ट टाइम आप लोगों को देंगे और आप उसी के अनुसार तैयारी करोगे, आप मेहनत करोगे, आपको रिजल्ट अच्छा मिलेगा। इस बार निराश नहीं होना है, नेक्स्ट टाइम आप लोगों को इससे ज़्यादा मेहनत करना है, यही मैं कह पाऊँगा। और आप लोगों को डेली यहाँ पे प्रिपरेशन करवाया जाएगा, न्यू बैच स्टार्ट होगी वो भी बहुत ही शानदार तरीके से, इसलिए हमारे साथ जुड़े रहिए। चलिए अब बात करेंगे जो आप लोगों का ALLOTMENT LETTER का लिस्ट आया है उसमें कितने यानी जनरल वाले, ओबीसी वाले और ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी वाले कैंडिडेट, इनका जो कट ऑफ गया है ओके, जो हमने पिछली बार कट ऑफ बनाया था कि आप लोगों की जो merit list आएगी तो वो कितने पे जाने वाली है, तो उसी के according okay exact cut off गई है और हमारी जो कट ऑफ हमने बनाया था वो बिल्कुल सफल कट ऑफ रही है। जी हाँ, तो कितने नंबर वालों का यहाँ पे सिलेक्शन हो गया है ये हम बात करेंगे सबसे पहले, और आप कितने नंबर से चूक गए हो बात करते हैं सबसे पहले गाइस यहाँ पे जनरल कैंडिडेट वालों की। ओके, किन की बात करेंगे सबसे पहले यहाँ पे हम लोग जनरल कैंडिडेट वालों की बात करेंगे। तो देखिए जनरल वाले कैंडिडेट, इनका हम लोगों ने कट ऑफ बनाया था, जो हम लोगों ने कट ऑफ बनाया था और अभी जिनका सिलेक्शन हुआ उनके अनुसार बात करेंगे कितना रहा। देखिए हमारा कट ऑफ था 75 से 80, 75 से 85 वाले जो कैंडिडेट है वो यहाँ पे सुरक्षित रहेंगे। जनरल वाला का हमने कट ऑफ बनाया था। तो देखिए यहाँ पे हमने ये भी कहा था कि इससे पाँच नंबर नीचे भी हो सकता है और पाँच नंबर ऊपर भी जा सकता है कट ऑफ। ओके, तो यहाँ पे आप लोगों को देखने मिलेगा 74 जनरल वाले, अगर जिन भी कैंडिडेट का नंबर 74 है तो वो यहाँ पे सुरक्षित, यहाँ पे उनको COLLEGE अलॉटेड हुई है। जी हाँ, चौहत्तर वाले जितने जनरल नंबर, जनरल वाले स्टूडेंट थे उनको चौहत्तर नंबर पर यहाँ पे COLLEGE अलॉट हो चुकी है। तो आप लोगों को पता होगा कि यहाँ पे आप लोगों को कितनी मेहनत करना था। ओके, 74 नंबर पे जनरल की कट ऑफ गई है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। अगले टाइम जब भी प्रिपरेशन करोगे आप इस कट ऑफ को देखते हुए मेहनत करना है आप लोगों को और आगे बढ़ना है। बात करेंगे यहाँ पे ओबीसी वाले कैंडिडेट की, अदर बैकवर्ड क्लास वाले कैंडिडेट, ओबीसी वाले कैंडिडेट की, इनका कट ऑफ क्या गया। देखिए इनका कट ऑफ क्या रहा गाइस, तो यहाँ पे ओबीसी वालों का हमने बनाया था 70 से लेके 75 के बीच वाले कैंडिडेट सुरक्षित रहने वाले हैं। ये हमने कहा था कि जिनका भी 70 के ऊपर नंबर है उनका सिलेक्शन निश्चित है, ये हमने कहा था ओबीसी वाले कैंडिडेट के लिए। तो यहाँ पे गाइस बिल्कुल एग्जैक्ट कट ऑफ गया है इकहत्तर नंबर वाले स्टूडेंट। ओके, इकहत्तर नंबर जितने भी ओबीसी के कैंडिडेट थे जिनका इकहत्तर नंबर था उनको यहाँ पे COLLEGE मिल चुका है। तो आप लोगों को नंबर देखते हुए यहाँ पे पता लग जाना चाहिए कितनी मेहनत और करना है, कितने हमारे द्वारा कितनी मेहनत की गई थी और कितनी बाकी है। देखिए बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पे कंपटीशन में हिस्सा लेते हैं। एससी कैंडिडेट की बात करेंगे, बहुत सारे कैंडिडेट ओके यहाँ पे मेहनत करते हैं और उसी के हिसाब से कट ऑफ भी जाती। पैंसठ से सत्तर हमने डिसाइड किया था हमारे SC candidate, okay schedule caste वाले कैंडिडेट का पैंसठ से सत्तर के बीच यहाँ पे हम लोगों ने कट ऑफ रखा था और बिल्कुल एग्जैक्ट कट ऑफ गया है कि सत्तर नंबर वाले, सत्तर नंबर वाले जितने भी कैंडिडेट थे उनका यहाँ पे सिलेक्शन हो चुका है, यानी सत्तर नंबर से लेके ऊपर वाले कैंडिडेट का। ओके, जिनके सत्तर थे उनका भी सिलेक्शन हो चुका है, COLLEGE मिल चुकी है। धीरे धीरे सभी बातें यहाँ पे जानेंगे हम लोग एक एक करके कि आप लोगों का सेकंड काउंसलिंग कब तक, यानी सेकंड लिस्ट कब तक होगी, ये सभी बातें। ओके, इससे पहले आप लोगों को S T candidate, okay S T candidate वाले जो स्टूडेंट है उनका जो कट ऑफ हम लोगों ने डिसाइड किया था वो साठ से पैंसठ नंबर का, कितना साठ से पैंसठ नंबर के बीच वाले कैंडिडेट सिलेक्टेड होने वाले थे। तो गाइस यहाँ पे आप लोगों को ध्यान देना है बासठ नंबर, ओके एसटी कैंडिडेट का जो कट ऑफ गया है वो बासठ नंबर गया है। बासठ नंबर वाले स्टूडेंट यहाँ पे COLLEGE अलॉटेड कर चुके हैं और उनको यहाँ पे एडमिशन के लिए बुला लिया गया है। देन लास्ट बात करेंगे ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट की। जैसे कि इनकी सीटें रिजर्व थी अलग-अलग अपने अपने अनुसार दो सौ उन्नीस, दो सौ उन्नीस ओबीसी जनरल वालों के लिए और एससी एसटी वालों के लिए, इस प्रकार से सीटें रिजर्व थी। ईडब्ल्यूएस की बात करेंगे, समथिंग एट्टी सीटें थी यहाँ पे ईडब्ल्यूएस वालों की, और कट ऑफ हम लोगों ने डिसाइड किया था पैंसठ से पचहत्तर, पैंसठ से पचहत्तर के बीच वाले कैंडिडेट जो कि सिलेक्ट होने वाले थे ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट। तो यहाँ पे इनकी कट ऑफ किया गई है, जिनके चौंसठ नंबर थे ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट, उनका सिलेक्शन हो चुका है, उनको COLLEGE अलॉटेड हो चुकी है। ओके, तो ये था आप लोगों का कट ऑफ, इतने नंबर पे आप लोगों की सिलेक्शन हुआ है, COLLEGE अलॉटेड हुई है। अब मेन बात यहाँ पे बात करेंगे हम लोग, जैसा कि ये रहा आप लोगों का ALLOTMENT LETTER, इस प्रकार से होगा आप लोगों का अलॉटमेंट में ALLOTMENT LETTER। ओके, यहाँ पे आप लोगों का नाम दिया होगा एस, ओके, कैटेगरी दी होगी, एमपी डोमिसाइल, और कौन सी COLLEGE मिली है उसका नाम दिया होगा, और उस प्रकार से आप लोगों को यहाँ पे ALLOTMENT LETTER दिया होगा। बात करेंगे, बहुत सारे साथियों का यहाँ पे कमेंट्स आ रहा था कि हमारे चौवन नंबर है, हमारे पचपन नंबर है, हमारे साठ नंबर है, चौंसठ साठ नंबर है। ओके, इस प्रकार से बहुत सारे कमेंट आ रहे थे, या इकसठ बासठ नंबर है, तो हमारा सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ, जबकि यहाँ पे थर्टी सिक्स वाले स्टूडेंट, तीस वाले स्टूडेंट, इस प्रकार के स्टूडेंट का सिलेक्शन हो चुका है। तो गाइस यहाँ पे आप लोगों को ध्यान देना होगा, जिन नम, जिन कैंडिडेट का यहाँ पे तीस और छत्तीस पे सिलेक्शन हुआ है उन कैंडिडेट में विशेष क्या है। विशेष बता दूं तो देखिए, ये यहाँ पे आप लोगों का एक कैंडिडेट है, वो भी एससी कैटेगरी का, कौन से शेड्यूल कास्ट का है, और इनको government nursing college GMC Bhopal मिली है। अब क्यों मिली है इनको, जबकि इनके छत्तीस नंबर है और आपके इनसे अधिक थे, क्यों नहीं मिला आपको?
तो आप लोगों को ध्यान देना है, इनको क्यों COLLEGE अलॉट हुई है 36 नंबर पे, जबकि आपके 36 से अधिक है, 55 है, आपको नहीं प्राप्त हुई। ये जो कैंडिडेट है ये फ्रीडम फाइटर है। क्या है? फ्रीडम फाइटर है। और फिर जैसा कि देखिए, कोई कैंडिडेट होता है आप लोगों का सैनिक होता है, सैनिक का यानी कि सैनिक का पुत्र होता है या पुत्री होती है। और कोई फ्रीडम फाइटर का मतलब होता है स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, जिनके पिताजी ने स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया हो उन्हें कहते हैं फ्रीडम फाइटर। इनके लिए भी सीटें रिजर्व रहती है और सैनिक वाले कैंडिडेट है उनके लिए भी सीटें रिजर्व रहती है, इसलिए इनका जो है कम मार्क्स में यहाँ पे सिलेक्शन हो जाता है। वो तो उनके लिए अलग से सीटें रहती है, आपकी सीटें आपसे नहीं छीनी गई है, इनकी खुद की रिजर्व सीटें थी, ये आप लोगों को ध्यान रख लेना है। तो अब क्लियर हो गया होगा कि आप लोगों का जो है क्यों नहीं हुआ और 36 वालों का हो गया। जैसे ये एक कैंडिडेट है आप लोगों के एसटी के कैंडिडेट है, इनको भी जीएमसी भोपाल मिला है। और ये जो थे ये सैनिक थे, क्या थे ये सैनिक थे, और इनका कितने नंबर पे सिलेक्शन हो गया, मात्र 30 नंबर पे सिलेक्शन हो गया। तो इनको सैनिक होने का बेनिफिट मिला, सैनिक की सीट रिजर्व थी और ये रिजर्व सीट उनके हक की थी। ओके, ये भी आप लोगों को नोट डाउन कर लेना है। देन बात करेंगे, एक कैंडिडेट ओबीसी का था, इनका भी 30 नंबर पे या 34 नंबर पे सिलेक्शन हुआ है, सिलेक्शन हुआ है। तो ये भी फ्रीडम फाइटर वाले ही कैंडिडेट थे जिनको जबलपुर में COLLEGE अलॉटेड हुई है। इतना तो क्लियर हो गया होगा आप लोगों को गाइस। ओके, अब बात करते हैं आप लोगों की जो सेकेंड लिस्ट कब आएगी, सेकेंड लिस्ट कब आएगी। तो गाइस यहाँ पे तो सबसे पहले उन सभी छात्रों को बधाई देना चाहूँगा जिनका यहाँ पे COLLEGE अलॉटेड हो गया है। तो उनको ध्यानपूर्वक यहाँ पे अपने को अपने जो COLLEGE है वहाँ पे पहुँच जाना है, सारे डॉक्यूमेंट्स लेके डेट के पहले। ओके, एक एक डॉक्यूमेंट्स अपने क्लियर कर ले। बात करेंगे सेकेंड लिस्ट की, तो सेकेंड लिस्ट जब तक आप लोगों का जो है पूरा एडमिशन प्रोसेस नहीं हो जाता, ओके, लास्ट डेट आप लोगों की एडमिशन की कंप्लीट नहीं हो जाती, तब तक आप लोगों की सेकेंड लिस्ट नहीं आ जाती। बट आप लोगों को बता दूं मैं, जुलाई में ही सारी प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगी, तो आप लोग टेंशन ना लीजिए। और सेकेंड लिस्ट में आप लोगों का काफ़ी यहाँ पे आ, कुछ नंबर कम कट ऑफ जाने वाली है। अगर पूरे कैंडिडेट वहाँ पे पहुँच जाते हैं तो कम सीटें बचेंगी, लेकिन अगर मान लो 810 कैंडिडेट को बुलाया है तो उनमें से अगर मात्र 700 या 600 कैंडिडेट ही पहुंच पाते हैं एडमिशन के लिए, किसी का डॉक्यूमेंट मिस हो गया या किसी के पास कोई सुविधा अवेलेबल नहीं है या कोई पहुंच नहीं पाए किसी कारणवश, तो इस प्रकार से 600 से साढ़े छः सौ कैंडिडेट ही पहुंच पाएंगे। बाकी जो सीटें आप लोगों की बच जाती है 150 या 200 सीटें, इनकी दोबारा एक मॉपअप राउंड होगा। क्या होगा? मॉपअप राउंड होगा। आप लोगों ने पूछा था मॉपअप राउंड क्या होता है, तो ये मॉपअप राउंड होता है इनमें क्या होता है, माप ऑफ राउंड में ये काउंसलिंग का अंतिम चरण होता है। और यहाँ पे जैसे इस बार आप लोगों की जो है पहली काउंसलिंग में सीटें रिजर्व थी, जनरल वालों के लिए अलग सीटें थी, ओबीसी वालों के लिए अलग सीटें थी। ये जो बच्ची वाली 200 सीटें हैं अंतिम की, इनमें कोई भी रिजर्वेशन नहीं होगा। यहाँ पे चाहे जनरल हो, चाहे ओबीसी हो, चाहे ईडब्ल्यूएस हो, सभी कैंडिडेट यहाँ पे बिना भेदभाव के पार्टिसिपेट करेंगे और उनको नंबर के अनुसार यहाँ पे सिलेक्शन मिलेगा। ये माप ऑफ राउंड होता है, ये आप लोगों को एक लिस्ट निकालेगा, ओके, उसी अनुसार यहाँ पे कॉलेज पे बुलाएगा। तो आप लोगों को आशा करता हूँ ये जानकारी समझ आई, आई ही गई होगी। और हाँ, किसी भी प्रकार की जानकारी पूछने के लिए आप हमारे व्हाट्सएप पे संपर्क कर सकते हो, हमारा STUDENT WAR ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, टेलीग्राम ग्रुप पर भी आप लोगों को महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। देन नेक्स्ट जो है आप लोगों को बता दूँ, सिलेबस के अनुसार शानदार क्लासेस आप लोगों को देने वाले हैं हम लोग, और <clears throat> एक क्रैश कोर्स भी यहाँ पे तैयार करने वाले हैं हम लोग, जिसमें आप लोगों को कुछ रुपए पे करना होगा और वहाँ पे आप लोगों को आ, सभी लेक्चर जितने भी होंगे उनका एक पीडीएफ मिलेगा। ओके, यानी आप लोगों को पीडीएफ में पूरा डाटा दिया जाएगा, आप लोगों को उतना ही पढ़ना है और सिलेक्शन लेना है अगले जो आने वाली वैकेंसी है, एंट्रेंस एग्जाम है उसमें। Okay guys, thank you guys. पुनः आप सभी साथियों का स्वागत है आपके चैनल STUDENT WAR में।
कैल्शियम की भी पावर थी अपनी।